सियावर रामचंद्र की जय, हनुमान जी की जय। अगला भाग रामचरितमानस का। सबु प्रसंग गिरिपति सुनावा, मदन दहन सुनि अति दुख पावा। बहुरि कहूँ रति कर बरदाना, सुनि हिमवंत बहुत सुख माना। उन्होंने पर्वतराज हिमाचल को सब हाल सुनाया। कामदेव का भस्म होना सुनकर हिमाचल बहुत दुखी हुए। फिर मुनियों ने रति के वरदान की बात कही। उसे सुनकर हिमवान ने बहुत सुख माना। हृदय विचारि शंभु प्रभुताई, सादर मुनि बर लिए बुलाई। सुदिन सुनु खतु सुघरि सोचाई, बेगि वेद विधि लगन धराई। शिव जी के प्रभाव को मन में विचार कर हिमाचल श्रेष्ठ मुनियों को आदर पूर्वक बुला लिया और उनसे शुभ दिन, शुभ नक्षत्र और शुभ घड़ी शोध वाकर वेद की विधि के अनुसार शीघ्र ही लग्न निश्चय कराकर लिखवा लिया। पत्री सप्त ऋषिन सोई दीन्ही, गई पद विनय हिमाचल कीन्ही। जाई विधि न तिन्ह दीन्ही सो पाती, बाचत प्रीति न हृदय समाती। फिर हिमाचल ने वह लग्न पत्रिका सप्तऋषियों को दे दी और चरण पकड़कर उनकी विनती की। उन्होंने जाकर वह लग्न पत्रिका ब्रह्मा जी को दी। उसको पढ़ते समय उनके हृदय में प्रेम समाता न था। लगन बाची अस सबहि सुनाई, हरषे मुनि सब सुर समुदाई। सुमन वृष्टि नभ बाजन बाजे, मंगल कलश दसहु दिशि साजे। ब्रह्मा जी ने लग्न पढ़कर सबको सुनाया। उसे सुनकर सब मुनि और देवताओं का सारा समाज हर्षित हो गया। आकाश से फूलों की वर्षा होने लगी, बाजे बजने लगे और दसों दिशाओं में मंगल कलश सजा दिए गए। लगे सवारन सकल सुर, वाहन विविध विमान। होई सगुन मंगल शुभद, करहि अपछरा गान। सब देवता अपने भांति भांति के वाहन और विमान सजाने लगे। कल्याणप्रद मंगल शकुन होने लगे और अप्सराएं गाने लगीं। प्रेम से बोलो सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। आज रामचरितमानस बालकांड का इक्यावन दोहा संपन्न होता है और यहीं विश्राम लेते हैं। बोलो राम दरबार की जय।